यह देखिए दोस्तों आज हमने बिना प्याज बिना लेसूं तरोई बिल्कुल टेस्टी और नए तरीके से बना कर त्यार करिए दोस्तों आप इसको एक बार बना कर जरूर ट्राइए किजिएगा आपको बहुत पसंद आने वाली है चली आईए मिलकर इसको बनाते हैं देखते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं चलते हैं किचन में के साथ तरोई की सबजी बनाने का बहुत ही आसान तरीका लेकर आएंगे हमारी हापकेजी तरोई है हमने इसको धो लिया है दोने के बाद हम इसके लंबे लंबे टुकड़े इस तर के सबजी खाने में बहुत ठेस्ती रखती है इसकी अंदर ना प्याज डालेगे रहलेंगे तकर बीनना प्याज टामाटर के भी ये सबझी बहुत टेस्टी बनकर नहीं करों तृण कर लें, यह पयाज हैं काते। नमक डालेंगे, चोटी चम्मच, कस्तुरी लाल मिर्च डालेंगे, ये साधी सी तरोई की सबजी भी आपको बहुत पसंद आने वाली है, और हाँ दोस्तों आप से एक छोटी सी प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सिस्क्राइब ने किया तो चै टालेंगे, पाने में हम इस मसालो को खोल लेंगे, कडाए हमने पहले से चडा रखी है, चुकी हिंग डालेंगे, जीरा, अब आमने जू मसाला पानी मिलाते रखा था, इसको भी इसके अंदर डाल दिगे, और मिडियम टूलर् वेस्कड ही मिदीमे ढैस्तर कुबूल अब हमने जो तरोई कट करके त्यार करी है उसको भी हम इसके अंदर डाल देंगे यह देखिये अच्छे से मिक्स करेंगे दोस्तों इस पब्गी को आप एक बार जरूर बना का ठ्राई की देगा लंच में दिनर में यहां तक कि आप लोग हम लोग अगर जब सफर पर जाती है इस तरीके से आप बिना पाने की तरोई बना कर ले जाएंगे तो यह तरोई खराब नहीं होती और खाने में बहुत टेस्टी होती है बिना प्याद लैसून रमाटर की यह एक पार जरूर बना क आप लोग ट्राइ कीजिएगा यह रेखिए तरोई अमने धक्कर पकने के लिए चाहिए यह रेखिए आप देख सकते ही हमारे तरोई कितनी थेखने के सुन्दर लग रहे हैं आप इसको एक बर बना तब तो शुरू ट्राइगी जिएगा आप हम इसको एक मिनद तक भूल करेंगे और इस चम्मच घर का दही आइड कर देंगे यह रिखिए दही हमने डाल दिये गैस की तेज रखेंगे और इसको हम खुब अक्षी से निक्स करके भूम लेंगे आप इसको एक बाद बना कर जरू ट्राइ कीजिएगा एक मिनद तर चड़ा लेने देखिए गैस की प्रेम बन कर देंगे क्योंकि जो तपीस है वह इसके अंदर लग जाएगी तो इसको देखने है कितनी सुनदा लग रही है तो दोस्तों आप बना कर इसको जरूर ट्राइ किजिएगा और कमेंटर में जरूर बताइगा कि आपको हमारी बनाई हुई है बिला प्यार इसको बाउन में ट्रास्फर कर लिए तो दोस्तों आप जरूर इसको बर बना कर ट्राइ किजिएगा आपको बहुत पसंद आने बाले रोटी के साथ सबजी के साथ पराटे के साथ आप इसको खा सकते हैं तो मिलते हैं गलाए वीडियो के साथ थैंक्स फॉर वाच्छीं ब बाइ